डाक्टर साग, मुझे शादी होकर चार महीने हुए, अब तक मेरे पती का लिंग योनी में प्रवेश नहीं हुआ, क्या मेरे योनी रंद्र चोटी है, इसको बड़ा करने के लिए सजर्जरी करना है। खड़ा नहीं होता, खड़ा नहीं होता, आईरन के जैसे खड़ा रहा नहीं, श्ट्रांग होना है। लिंग का पर्मान तो बड़ता है, लेकिन श्ट्रांग नहीं बनता। इस रहे लिंग योनी में गुस्ता नहीं, लिंग योनी में प्रविश होना है, होगा नहीं। क्यों? लिंग श्ट्रांग नहीं बना। शही तो बड़ा वहा है, लेकि श्ट्रांग नहीं है। खड़ा रहने के लिए लिंग का प्रविशन है। यह सब क्यों? उसमें प्रफॉर्मस यह एंगे। एक प्रकार की डर उसके लिंग को उससे नरम रखती है। स्ट्रांग रखने के लिए मान में प्रकार का धीर धैरी रहना है। सब्सक्राइब कई पुरुशों को सेक्स बर में एंग्जेटी ये प्रकार की डर्व होती है। विज़नर की वज़े से लिंग खड़ा नहीं होता। यदि यह कारण है पुरुशों के बड़ से। और स्थ तो सेक्स में भाग लेने को तैयर होती है लेन उसके मन में लिंग को अपने योइन strajne में प्रविश होनी एक बारे में दट होते हैं इस लिंग अपने की योइनी में प्रविश वहा तो योइनी पड़ चाहिए गी, ऐसा समस्थे हैं, उस डर की वज़े से, नोईगली, अनोईगली, जाने-अन जाने, उस डर की वज़े से, यूनी के पास जो मांस पेशी होते हैं, खूप संकोची, पुरिश्का लिंग बहुत श्ट्रांग बनता है, लेकिन इसमें तो अंदर नहीं भु पूरिष कितना भी प्रप्रेजित करो, कोशिश करो। पूरिष कोशिश करने पर भी आंदर ने ज़िसता. दोनों ये एक है वह धर आंगेटी है इधर डर है इसलिए क्या चाहिए उनको दवा नहीं कौन से चाहिए कौन से जरे के उस मैला की मन में जो डर है उसको दर को दूर करना रिलागेशन तरफे होना उसा आदमे को भी relaxation, meditation, सब कुछ करने से ठीक बन जाते हैं, और कोई सजरी की जरुरूरत नहीं, दवा की जरुरूरत नहीं, एक ही जरुरूरत है, counseling, counseling करने से सब को ठीक बनेगा. पीस करोड व्यूस को निकट बाली, डाक्टर समरम Multi-Channel Network समर्पित, सुखसमसार चैनल को subscribe कीजिए, like कीजिए, share कीजिए, और नीचे हुए घंटे के निशान पर दबाईए. क्टर समर्पित,